jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
रामनवमी व सरहुल पर्व में जुलूस निकालने के लिए अखाड़ा संचालकों को लेनी होगी अनुमति। रामनवमी व सरहुल पर्व के मद्देनजर विधि व्यवस्था के संबंधित प्रेस वार्ता का आयोजन हजारीबाग उपायुक्त व पुलिस अधीक्षक की संयुक्त अध्यक्षता में मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए उपायुक्त नैसी सहाय ने कहा कि गृह कार्य आपदा प्रबंधन विभाग के जारी निर्देश के आलोक में सशर्त धार्मिक जुलूस निकालने की अनुमति दी गई है। उसी के अनुरूप सरहुल व रामनवमी का जुलूस निकालने की अनुमति रहेगी। उन्होंने कहा कि जुलूस निकालने के पूर्व संबंधित समितियों, अखाड़ा संचालकों को अनुमंडल पदाधिकारी से अनुमति लेना अनिवार्य होगा। जुलूस के दौरान विधि व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए संबंधित क्षेत्र के थाना प्रभारी एवं अंचल अधिकारियों के प्रतिवेदन के आधार पर अनुमंडल अधिकारी समितियों को जुलूस निकालने की अनुशंसा कर सकेंगे। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर बड़ा हादसा टला। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर आज शनिवार को एक बड़ा हादसा टल गया है। बताया जा रहा है कि Ranchi से कोलकाता जाने वाली इंडिगो की फ्लाइट में टेक ऑफ के वक्त तकनीकी खराबी आ गई। एसी बंद होने और जोरदार आवाज़ सुनाई दी। इससे यात्रियों में हड़कंप मच गया। विमान में तकनीकी खराबी की सूचना मिलते ही उसे वापस लाया गया। इस तरह Ranchi एयरपोर्ट पर एक बड़ा हादसा टल गया है। Jharkhand में धान क्रय की तिथि बढ़ाई। Jharkhand में किसानों से धान क्रय की तिथि बढ़ा दी गई है। सरकार अब 15 अप्रैल तक किसानों से धान क्रय करेगी। विभाग द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि पूर्व में 31 मार्च तक धान क्रय की तिथि निर्धारित की गई थी। विभाग द्वारा धान क्रय की अब तक की स्थिति भी जानकारी दी गई है। वर्ष 2021-22 में कुल 8 लाख मीट्रिक टन धान क्रय का लक्ष्य रखा गया था, जो कि वर्ष 2020-21 की तुलना में एक पॉइंट आठ जीरो लाख मीट्रिक टन अधिक है। बता दें, वर्ष 2020-21 में कुल छः पॉइंट जीरो आठ पाँच लाख मीट्रिक टन के विरुद्ध 30 अप्रैल 2021 तक छः पॉइंट दो दो लाख मीट्रिक टन धान की क्रय की गई थी, जबकि वर्ष इक्कीस बाईस के लिए 31 मार्च तक पिछले वर्ष की तुलना में जीरो पॉइंट पाँच तीन लाख मीट्रिक टन अधिक धान का क्रय किया गया है। सीआईएसएफ ने Ranchi एचईसी को 115 करोड़ भुगतान करने का दिया आदेश। एचईसी की आर्थिक स्थिति दिन ब दिन खराब होती जा रही है। लेन देन बार बार प्रबंधन को पत्र लिखकर बकाया भुगतान की मांग कर रहे हैं। इसी कड़ी में सीआईएसएफ के आईजी ने भी प्रबंधन को पत्र लिखकर जल्द से जल्द बकाया 115 करोड़ रुपए का भुगतान करने के लिए कहा है। इसके लिए 15 दिनों की मोहलत दी गई है। कहा गया है कि अगर प्रबंधन तय समय में बकाया राशि का भुगतान नहीं करता है तो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि एचईसी की स्थापना के समय से ही सुरक्षा की जिम्मेदारी सीआईएसएफ को दी गई थी।
ओरमांझी से बोकारो तक एक्सप्रेसवे बनने का रास्ता साफ। ओरमांझी से जैना मोड़ बोकारो तक फोर लेन एक्सप्रेसवे बनाने का रास्ता साफ हो गया है। केंद्र सरकार ने इसका टेंडर फाइनल कर दिया है। बिल्कुल नए सिरे से बनने वाली इस सड़क का निर्माण दो हिस्सों में किया जाएगा। पहला हिस्सा ओरमांझी से गोला तक होगा, जबकि दूसरा हिस्सा गोला से जैना मोड़ बोकारो तक बनाया जाएगा। इस पूरी योजना पर तेरह सौ उनासी करोड़ रुपए की लागत आएगी। ओरमांझी के एक किलोमीटर आगे से बनने वाले एक्सप्रेसवे पर औसतन 90 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गाड़ियां दौड़ेगी। रिम्स में ओपीडी सेवा बंद, गंभीर मरीजों का हो रहा है रजिस्ट्रेशन। डॉक्टर अर्चना शर्मा को आत्महत्या के लिए उकसाने के विरोध में आज Jharkhand के सभी सरकारी और निजी अस्पतालों में ओपीडी सेवा बंद है, जिसका प्रभाव शाम सात बजे तक रहेगा। इसका असर आज सुबह से ही राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में देखने को मिल रहा है, जिसके कारण मरीजों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इमरजेंसी काउंटर पर केवल गंभीर मरीजों का ही रजिस्ट्रेशन हो रहा है, क्योंकि अस्पतालों की इमरजेंसी सेवाएं बाधित नहीं की गई है। Jharkhand पंचायत चुनाव की तैयारी जोरों से। पंचायत चुनाव को लेकर सारे जिलों में तैयारी जारी है। जिन जिलों में चुनाव से संबंधित कुछ तैयारियां बच गई है, उन्हें 6 अप्रैल तक दुरुस्त कर लेने के लिए कहा गया है। अगर किसी जिले को कुछ आवश्यकता है तो प्रस्ताव भेजने के लिए कहा गया है। संबंधित जिलों को 6 अप्रैल तक हर हाल में प्रस्ताव भेज देना है। इसका निर्देश शुक्रवार को राज्य निर्वाचन आयुक्त डीके तिवारी ने दिया है। उन्होंने सारे जिलों के डीसी और एसपी के साथ शुक्रवार को बैठक की। बैठक में चुनाव की तैयारियों की समीक्षा की गई। मौके पर पंचायती राज विभाग के सचिव भी उपस्थित थे। यह प्रयास हो रहा है कि अप्रैल में ही चुनाव की घोषणा हो जाए। विधायक सीता सोरेन बोली, आरोप बेबुनियाद। Jharkhand में राजनीतिक सरगर्मी अचानक बढ़ गई है। झामुमो विधायक सीता सोरेन पर आरोप है कि वह भाजपा के संपर्क में है और सरकार गिराने की मुहिम में लगी है। श्रीमती सोरेन ने आरोप से इनकार करते हुए कहा कि भाजपा से उनके संपर्क की बात गलत है, बेबुनियाद आरोप लगाया जा रहा है। क्या षड्यंत्र हो रहा है नहीं मालूम है। जो विधायक इसके पीछे हैं वे कौन लोग हैं सब जानते हैं। इधर विधायक श्रीमती सोरेन ने खुलासा करते हुए कहा है कि कुछ विधायक तो चार्टर्ड प्लेन से दिल्ली गए थे। सबसे पहले तो दोषी वे लोग हैं और उन पर कार्रवाई करनी चाहिए। Ranchi में सरहुल शोभा यात्रा की शुरुआत 1961 में हुई थी। Ranchi में सरहुल शोभा यात्रा की शुरुआत 1961 में हुई थी। इसका उद्देश्य सीरम टोली के सरना स्थल को बचाना था। उस वर्ष सीरम टोली गांव के सरना स्थल की जमीन को गांव के कुछ लोगों ने रामगढ़ के एक मोटर गैरेज कारोबारी सरदार के हाथों बेच दिया था। ऐसे में सरना स्थल की जमीन को बचाने के लिए सीरम टोली के लोगों ने करम टोली के लोगों से संपर्क किया था।
इस तरह करीब सौ प्रबुद्ध लोगों के साथ करम टोली से सीरम टोली तक शोभा यात्रा निकाली गई थी। इसके बाद रांची कॉलेज के पीछे स्थित हातमा सरना स्थल पर सरहुल पूजा की शुरुआत की गई। यह जानकारी बीआईटी मेसरा के प्रबंधन विभाग के प्राध्यापक प्रोफेसर डॉक्टर रविंद्र भगत ने दी है। रामनवमी में रिकॉर्डेड म्यूजिक व डीजे पर रोक। Jharkhand के पलामू जिले के समाहरणालय सभागार में उपायुक्त शशि रंजन एवं पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में रामनवमी में विधि व्यवस्था को लेकर जिला स्तरीय पदाधिकारियों के साथ बैठक आयोजित की गई। इस दौरान उपायुक्त शशि रंजन ने सभी अनुमंडल पदाधिकारियों एवं थाना प्रभारियों को उनके क्षेत्र में हर हाल में शाम छः बजे तक धार्मिक जुलूस को संपन्न करवाने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि गाइडलाइन का पालन करते हुए रिकॉर्डेड म्यूजिक और डीजे नहीं बजा सकेंगे। आपत्तिजनक वीडियो को लेकर जिला प्रशासन की ओर से नंबर जारी किया गया है। Jharkhand में मिनी गन फैक्ट्री का खुलासा। Jharkhand के dumka जिले में कोलकाता एसटीएफ ने मिनी गन फैक्ट्री का खुलासा किया है। स्थानीय पुलिस के सहयोग से इस दौरान अर्धनिर्मित हथियार के साथ गन बनाने वाली मशीन भी बरामद की गई। मौके पर एक महिला समेत छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। इस कार्रवाई के लिए कोलकाता एसटीएफ की पंद्रह सदस्यीय टीम dumka पहुँची हुई है। कोलकाता की स्पेशल टास्क फोर्स यानी एसटीएफ की टीम ने Jharkhand के dumka में स्थानीय पुलिस के सहयोग से dumka मुफस्सिल थाना क्षेत्र के सरुआ गाँव में एक दो मंजिला घर से अर्धनिर्मित मिनी गन फैक्ट्री का खुलासा किया है। हजारीबाग के चालीस हजार बच्चों को नहीं मिला ड्रेस। Jharkhand में हजारीबाग जिले के तेरह सौ बहत्तर प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय में पढ़ने वाले चालीस हजार कक्षा एक व दो के नौ निहालों का पोशाक मद में उपलब्ध कराया गया। एक पॉइंट छः जीरो करोड़ की राशि इकतीस मार्च को लैप्स हो गया। विद्यालय प्रबंधन समिति को यह राशि चार दिन पहले सत्ताईस मार्च को उपलब्ध कराया गया था। आनन फानन समय में गुरुजी पोशाक खरीद सके न बिल जमा करा पाए, जिससे कि पैसे की निकासी नहीं हो सकी। ज्ञात हो कि सत्र इक्कीस बाईस के लिए Jharkhand परियोजना परिषद द्वारा मार्च के अंतिम सप्ताह में पैसे उपलब्ध कराए गए थे। पच्चीस को विभाग को जिला को आवंटित प्राप्त हुआ और सत्ताईस को विभाग ने पैसे सभी विद्यालय को जारी कर इसकी सूचना विद्यालय को जारी कर दी। गर्मी में दोपहर एक बजे तक खुलेंगे सरकारी स्कूल। गर्मी में Jharkhand के सरकारी स्कूलों को अपराह्न एक बजे तक खोले जाने के आदेश का शिक्षक विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि अपराह्न एक बजे छुट्टी मिलने के बाद बच्चों का घर लौटना काफ़ी नुकसानदायक होगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने सरकारी स्कूलों को ग्रीष्मकाल में एक अप्रैल से तीस जून तक सुबह सात बजे से अपराह्न एक बजे तक खोलने के निर्देश दिया है। शिक्षकों ने इस आदेश को अनुचित बताते हुए कहा है कि इसी महीने कुछ ही दिनों के बाद न्यायालय जरूर प्रातःकालीन हो जाएगा, लेकिन छोटे-छोटे बच्चों वाला संस्थान एक बजे तक खुला रहेगा।
चतरा के मां भद्रकाली मंदिर में हुई कलश स्थापना। Jharkhand में चतरा जिला के मां भद्रकाली मंदिर परिसर में शनिवार को पूरे विधि विधान पूर्वक चैत्र नवरात्र के कलश की स्थापना की गई। इस दौरान माता का दरबार जगत जननी के जयकारे से गुंजायमान होता रहा। चैत्र नवरात्र के प्रथम दिन बड़ी संख्या में श्रद्धालु माता के दरबार में पूजा अर्चना करने को पहुंचे। मंत्री बन्ना गुप्ता ने रघुवर के डाली गलबहिया। Jharkhand की राजनीति में भूचाल आ गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार का तख्ता पलटने और सत्तारूढ़ दल झामुमो की बगावत की खबरों के बीच सरकार के मंत्री बन्ना गुप्ता ने पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास के साथ दोस्ताना दिखाकर सियासी आग को और भड़का दिया है। इससे पहले जमशेदपुर पश्चिमी की कांग्रेस विधायक और सीएम हेमंत सोरेन की सरकार में स्वास्थ्य और आपदा प्रबंधन मंत्री बन्ना गुप्ता मंत्री पद से इस्तीफा देने की पेशकश भी कर चुके हैं। ताज़ा राजनीतिक हालातों में बन्ना और रघुवर के बीच पिंगे बढ़ने से अटकलें तेज हो गई है। धन्यवाद।